अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फरज़ीन अमीन। आप shah mehmood qureshi साहब का इंटरव्यू देख चुके हैं, आप दोनों की बातें भी सुन चुके हैं, लेकिन हम आपको आज ऐसा एक तज्ज़िया पेश करने जा रहे हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा नया होगा और इंटरेस्टिंग होगा। आपको बता दें कि हमारे तज्ज़िए से ये बात साबित हो जाएगी कि CNN वाकई एक एजेंडा के साथ काम कर रहा था और वो वहाँ पे जो मुस्लिम लीडर के साथ कॉन्वर्सेशन उन्होंने की पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर के साथ, वो ये सोच के आए हुए थे कि किसी तरीके से एक मुस्लिम लीडर पे आज अक्यूज़ करना है। आगे जाके जो हम आपको एनालिसिस पेश करेंगे आपको ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि बयाना का ये बयाना जो उस इंटरव्यू को कंडक्ट कर रही थी उनका ये पूरा सेट प्रोपेगेंडा था जिसको लेके वो चली और उसके बाद उन्होंने shah mehmood qureshi साहब को के ऊपर एक ऐसा इल्ज़ाम थोपने की कोशिश की जिसमें वो बुरी तरीके से नाकाम हुई। आप देखें कि ये इंटरव्यू जो है ग्यारह मिनट का इंटरव्यू होता है और ग्यारह मिनट के इंटरव्यू में सात से आठ सवाल किए जाते हैं shah mehmood qureshi साहब से, और पहले सवाल के बाद से ही पहला सवाल वो कर देती हैं सीज़फायर के बारे में, उसके बाद से छः दफ़ा छः सवाल उन्होंने जो किए वो एंटी सेमिटिज़म के बारे में ही किए। उन्होंने ख़ुद लफ्ज़ इस्तेमाल किया एंटी सेमिटिज़म का, पहले ही बात पे उन्होंने कह दिया मैं आपकी राय को एंटी सेमिटिक समझती हूँ। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो सब हो रहा है क्या ये एंटी सेमिटिज़म के बगैर नहीं हो सकता, आपका एंटी सेमिटिज़म के बारे में क्या ख़याल है, एंटी सेमिटिज़म के बारे में अपनी राय दें, क्या आप एंटी सेमिटिज़म को कंडेम नहीं करते, आपकी राय एंटी सेमिटिज़म है, मैं आपकी राय से ऑफेंड हो रही हूँ। अब आप देखें कि छः दफ़ा ये अल्फाज इस्तेमाल हुए इनकी तरफ से और बड़ा कोशिश की गई एम्प्लाई करने की। आपको बता दें कि CNN को अगर आप थोड़ा सा सर्च करें, हमने अपनी रिसर्च की है जिसमें हमें पता चला है कि नाइन्टी परसेंट उनके पास जो टॉप पे एंकर्स आ रहे हैं या सब आ रहे हैं वो एक तो जू जूइज़म से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके स्ट्रॉन्ग कनेक्शंस हैं जूइज़म से, लेकिन टू प्रूव अ पॉइंट हम लोग जूइश किसी को यहाँ पे ना टारगेट कर रहे हैं, ना shah mehmood qureshi साहब ने किया, लेकिन एक एजेंडा के साथ उन्होंने एंटी सेमिटिज्म का वर्ड आठ से नौ दफ़ा अपने इंटरव्यू में दोबारा दोबारा रिपीट किया और सारे सवालों को उन्होंने कोशिश की कि किसी तरह एंटी सेमिटिज्म की तरफ खींच लें, किसी तरह नफ़रत का कोई लफ्ज़ निकाल लें shah mehmood qureshi साहब के मुँह से। अब हम shah mehmood qureshi साहब की बातों का भी तज्ज़िया कर लेते हैं। उन्होंने अपने इस ग्यारह मिनट के इंटरव्यू में एक दफ़ा भी जू का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया। यहाँ पे इंटरेस्टिंग ये किस तरीके से एंटी सेमिटिज्म का मतलब क्या होता है, एंटी सेमिटिक वो लोग होते हैं जो ज्यूज़ के ख़िलाफ़ नफ़रत रखते हैं, प्रेजुडिस रखते हैं। अब इसराइल के ख़िलाफ़ नफ़रत रखने का मतलब ये नहीं है कि ज्यूज़ के ख़िलाफ़ नफ़रत रख रहे हैं, ये बिल्कुल एक स्टेट और एक पूरी रेस, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। shah mehmood qureshi साहब भी माइंड बना के गए थे कि वो CNN को एक्सपोज करेंगे, क्योंकि उन्होंने कोई मौका नहीं छोड़ा CNN को उनकी अपनी असली शक्ल दिखाने में। सबसे पहले डीप पॉकेट्स की जो उन्होंने बात की है, डीप पॉकेट्स क्या हैं? डीप पॉकेट्स वही हैं जो हम लोग के यहाँ आम अल्फाज में कहा जाता है कि लिफाफे लिए हुए हैं। उसी तरीके से उन्होंने CNN को चैनल पे बैठ के कहा कि कवरेज पूरी नहीं करते आप लोग क्योंकि डीप पॉकेट्स रखते हैं इसराइल और वो फिर फंडिंग करता है। अब बहुत गट्स की बात है कि वो फेस पे उनको कह देते हैं कि इनकी बहुत डीप पॉकेट्स हैं और आप तक मिल रहे हैं। और फिर जब वो आगे उनको क्रिटिसाइज़ करने की कोशिश करती है तो शाह महमूद कुरैशी साहब ये नहीं कहते कि दुनिया नेगेट करे या दुनिया इस तासुर को बदले। वो कहते हैं आप प्रॉपर कवरेज दे दें, आप दोनों को कवरेज क्यों नहीं देते, आप एक तरफ की कवरेज क्यों करते हैं? तो वो डायरेक्टली CNN को एक्सपोज करने के लिए ही बैठे थे शाह महमूद कुरैशी साहब। अब CNN obviously was not prepared कि वो किससे डील कर रहे हैं। एक इंसान जो फार साइटेडनेस रखता है, एक इंसान जो बिल्कुल अच्छे तरीके से एनालाइज कर सकता है सिचुएशन को, वो एज फॉरेन मिनिस्टर हमारे वहाँ पे बैठे हुए थे और उन्होंने फिर इनको एक्सपोज किया भी। आप देखेंगे अगर ये कॉन्फ्लिक्ट पर बात करने जा रहे थे जो CNN का ये प्रोग्राम था, तो फिर फ़लस्तीन के बारे में कोई बात क्यों नहीं हुई? फ़लस्तीन पे हमलों के बारे में कोई बात नहीं की गई, कहीं पे कंडेमनेशन नहीं शो की गई, कहीं पे ह्यूमन राइट्स की बात नहीं की गई, ना ही कहीं पे दोनों ममालिक के दरमियान अमन की बात CNN की तरफ से आई। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब ने अमन की बात चार दफ़ा की है। उन पे हालांकि ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो एंटी सेमिटिक हैं, लेकिन पूरे इंटरव्यू में उन्होंने चार दफ़ा ये बात की है दोनों ममालिक के दरमियान अमन होना चाहिए, दोनों ममालिक को एक साथ को एग्जिस्ट करने की ज़रूरत है। अगर वो एंटी सेमिटिक होते तो वो कहते इसराइल को ख़त्म हो जाना चाहिए, वो कहते कि पूरा लैंड फ़लस्तीन का है, फ़लस्तीनियों को वापस करें। उन्होंने एक दफ़ा भी अल्फाज नहीं यूज़ किए क्योंकि वो बहुत केयरफुल थे। उनको पता है वो कौन से मीडियम पे बैठ बैठ के बात कर रहे हैं, उनको पता है कि CNN का क्या एजेंडा है, उनको पता है कि उनके अल्फाजों को गलत तरीके से इंटरप्रेट किया जाएगा, इसलिए उन्होंने बहुत केयरफुली सिलेक्शन की अपने वर्ड्स की। तीन दफ़ा उन्होंने un की रेजोल्यूशन के बारे में बात की कि un की जो रेजोल्यूशंस हैं उनको पूरा करें, un ने जो टू टू स्टेट सॉल्यूशन दिया है उसके अलावा कोई हल नहीं है। फिर जब बार बार वो उन पर थोपती गई कि आप एंटी सेमिटिज्म के बारे में क्यों नहीं बात करते, तो उन्होंने कहा मैं इसको सपोर्ट ही नहीं करता, I do not support any of this. उन्होंने बार बार कहा कि कहीं पे भी कोई मर रहा है मैं उस चीज़ को माफ़ नहीं करूँगा, मैं उस चीज़ को सपोर्ट नहीं करूँगा। उसके बावजूद छठी दफ़ा भी बियाना कहती हैं कि लेकिन एंटी सेमिटिज्म का क्या, छः दफ़ा वो जवाब दे चुके थे, मैं इस चीज़ को नहीं फैलाता, मैं ज़िंदगी को वैल्यू करता हूँ, कहीं पे किसी को नहीं मरना चाहिए, सबको अपने बच्चों के राइट्स को प्रोटेक्ट करने का हक है, सबको अपने बच्चों को बचाने का हक है, ज़िंदगी का हक हर इंसान को है। ये सारी बातें कहने के बाद भी बियाना आखिर में कहती हैं शाह महमूद कुरैशी साहब से कि आपकी बातें जो हैं वो एंटी सेमिटिक हैं, और उसके बाद एक ट्वीट बना के पूरा थ्रेड भी चला दिया जाता है। हमारे इस सारे एनालिसिस से पहले हमने ख़ुद बियाना की ट्वीट के नीचे अमेरिकन्स का, मोस्टली फॉरेनर्स का हमने फीडबैक पढ़ा। ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस ने भी, ऑर्थोडॉक्स ज्यूज़ ने भी नीचे उसमें कमेंट्स में कहा हुआ है कि कहीं पे भी एंटी सेमेटिक स्लर इस्तेमाल नहीं हुआ शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से। उन्होंने कन्फ्यूजन में लिखा हुआ है कि हम समझ नहीं आ रहा इसमें एंटी सेमेटिक क्या है, सेमेट एंटी सेमेटिक बात कौन सी हुई है, इन्होंने तो ज्यूज़ का लफ्ज़ ही इस्तेमाल नहीं किया। आपने ख़ुद इंटरव्यू देखा है, ज्यूज़ के ख़िलाफ़ अगर आप कोई बात करना चाहेंगे तो आप ज्यू का वर्ड इस्तेमाल करेंगे। आपको बता दें कि इसराइल को पहले आ, नहीं है पाकिस्तान जो जिसने टारगेट किया है, हम इसराइल को ना रिकग्नाइज़ करते हैं, हम इसराइल को टेररिस्ट कंट्री कंसिडर करते हैं। इसके बावजूद कहीं पे भी इस सारे इंटरव्यू में टेररिस्ट करार नहीं दिया गया था इसराइल को। इस सारे इंटरव्यू को सुनने के बाद आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होगा उन्होंने टेररिज्म का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने ये कहा कि इसराइल हार गया, इसराइल बहुत बुरी तरीके से शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है इसराइल को, और साथ साथ पहले ही उन्होंने पहला ताना उनको ये दे दिया। आपको बता दें कि वॉशिंगटन पोस्ट जो सबसे मुस्तनद अखबार समझा जाता है अमेरिका का, वो जब ये इलेक्शंस हुए ट्रंप के के बाद, तब भी बहुत सारी अपनी रिपोर्ट्स में कहता रहा है कि अमेरिका में इसराइली लॉबी बड़ी स्ट्रॉन्ग है, इसराइली लॉबी मैनिपुलेट करने की कोशिश करती है। तो फिर क्या ये अपने अखबारात को भी कहेंगे कि वो एंटी सेमेटिक हैं? पूरी दुनिया में जितने प्रोटेस्ट्स हो रहे हैं क्या वो सारे एंटी सेमेटिक हैं? वो ज्यूज़ एक्टिविस्ट्स जो अमेरिका में और यूरोप में फ़लस्तीनियों के साथ इन सारे प्रोटेस्ट्स में हिस्सा ले रहे हैं, क्या वो भी एंटी सेमेटिक हैं? वो अपने ही रेस के ख़िलाफ़ बात करेंगे? ये सिर्फ एक पूरा प्रोपेगेंडा था CNN की तरफ से, जो उन्होंने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान के ऊपर एक ठप्पा लगा दें कि ये एंटी सेमेटिक कंट्री है, लेकिन इसके लिए वो बिल्कुल बुरी तरीके से उनको फेलियर का सामना करना पड़ा है, क्योंकि पाकिस्तान किसी भी रेस के ख़िलाफ़ नहीं है, पाकिस्तान किसी भी इंसान के ख़िलाफ़ नहीं है, पाकिस्तान बेशक इसराइल के बेइंतहा ख़िलाफ़ है और अपना ये मोटिव वो दुनिया में आ, पहले भी रखता आया है और आगे भी रखता आएगा।
We congratulate Shah Mehmood Qureshi साहब के उन्होंने अपना मोटिव बड़ी सक्सेसफुली पूरा किया। And today we are exposing CNN कि CNN प्रो इसराइल है और CNN एक प्रोपेगेंडा के थ्रू इस सारे इशू पे काम कर रहा था। आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। दुनिया में बड़ी डेवलपमेंट्स के बारे में जानने के लिए Global Crux की आगे आने वाली वीडियोस को ज़रूर देखें। चैनल को, वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।